उसके बाद हम आजाते हैं Apps, Uninstall and Defaults के उपर तो Apps and Uninstall and Defaults के उपर यह है जैसे हमारे मोबाइल बहुत सारी Apps पो इस्टॉल कर लेते हैं तो इस्टॉल करने के बाद जब हमें वह जरूरत की नहीं रहती हैं उनको डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे उनको रिमूव कर सकते हैं अ सब्सक्राइब करने के बाद इस्टॉल करने के बाद जो एप आपने इसके अंदर इस्टॉल की है वह आपको सारी यहां पर नजब आ रही है अब जब वह सारी यहां नजर आ रही है तो इस पर क्लिक करके आपने जो है किसी भी एप पे क्लिक करना है तो अगर वह आपके कंपीटर में इस्टॉल है तो यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां से जाके जैसे अनिस्टॉल पे क्लिक करेंगे वह आपके कंपीटर म कि आपके कंपीटर में यह तो तो आगर आपको कोई भी अन्वांटिटटेप एप ऐप है जो आप चाहते हैं कि मेरे कंपीटर में ना है मुझे नहीं देखनी मुझे इस पर काम नहीं करना फिस चस्त आपने सिम्पल स्थ और उसको यहां से क्या कर देना अंड यह वर निकाल देना इन्स्टॉल का मतलब एंपको डाल लेना इन्स्टॉल जाम नहीं टो इस आप्स की वारे में आपको इनफर्मेशन दे रहा है अगर तकलीफ हो रही है तो भाइन कर सकते हैं जैसे आफिस लिख रहा हूं तो आफिस की जो भी होगी वह मैरे सामने आ जाएगी नसर आ जाएंगी तो इस तरीके से हैं डिफॉल्ट apps में क्या हो रहा होता है default apps का मतले हो रहा होता है video photos और music के ऊपर videos किसी पर लेते हैं selections कि यहाँ पर क्लिक किया तो सब्सक्राइब करने के बाद यहां पर आने के बाद आप जब गडबल क्लिक करेंगे तो हमारी वीडियो वीडियू पर फेई डिफल्ट प्ले होंगे ठीक है ना मतलब by default का मतलब होता है डबल क्लिक करने पर कोई भी जो वीडियो है पिक्चर है या ओडियो है वो कौन सी एप पर रन हो वह अगर किसी एप पर रन हो रही है आप उसको चेंज करना चाहरे है तो यहां default पर से जाके उसको आप चेंज कर सकते हैं इसी तरह वेब जो एप्स होंगी उसके पर फिर वह फॉट ऑपन होना शुरू हो जाएंगे उसके बाद offline maps पर आजाएं यह व्मारे यूज का नहीं है offline maps मतलब maps वगरा डाउनलोड करके जैसे google maps होता है Microsoft का offline maps फीचर है ठीक है apps for website कौन-कौन सी apps website से update हो रही होती है update daily basis पर हो तो इनको on रखें अगर off कर देंगे तो फिर वो update नहीं होगी वीडियो प्लेट पे अगर हम क्लिक करेंगे तो यहां से अगर हम इसको प्ले करते हैं तो जब भी हम इंटरनेट से कोई भी वीडियो प्ले करेंगे तो उसके लिए कुस सैट हटा देंगे तो वीडियो हाई resolution पर प्ले होगी resolution क्या होती है जैसे 480, 720, 1080, 2K, 3K, 4K यह उसकी resolutions है अगर आप चेक हटा देंगे तो वीडियो अपनी हाई resolution पर प्ले होगी इसमें हो सकता है वो लेक करें हो सकता है आपका internet के MPs जादा यूस करें तो आप चाहते हैं कि average lower resolution में वो प्ले हो तो इस पर चेक लगा दें optimize battery और optimize video quality अगर आप optimize battery पर रखेंगे तो video quality को low रखेगा ताके battery ज्यादा चल सके और अगर optimize video रखेंगे तो फिर video quality हाई रखेगा पर battery जल्दी consume हो जाएगी ठीक है तो आप अपने हिसाब से जो setting चाहें यहां पर कर सकते है जैसी window में login होते हैं अब startup में यह किरा है कि अगर आप startup पे कौन कौन सी app automatically run हो जाएं तो यह वो सारी apps के नाम आ रहे हैं जो startup पे automatically run हो जाती है मेरी कोई personal app file या folder startup पे खुल जाए तो उसके लिए क्या तरीका है उसके लिए आपको यह startup वाला फोल्डर सर्च करना है यह सर्च कैसे होता है देखें इसका तरीका यह कि यहां पर जाके आप लिखे स्टार्ट कि इस पर देखते हैं कि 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 अग्य यहां पर देखें एडिंग एप टू स्टार्ट अब जैसे क्लिक करेंगे इसके उपर तो यहां पर हमें बता रहा है कि आपने कैसे कोई भी एप या कोई भी फाइल स्टार्ट अपर कैसे सेट करनी है लोड हो जाए एक मिनट कि स्टार्ट में जाए और यहां से राइट किलिक करें किसी भी एप के अपर मोर में जाए ओपन फाइल लोकेशन देखें इस फाइल लोकेशन विल इस्टार्ट कर सब्साइब सब्सक्राइब है ठीक है तो इस फिर कनेक्ट हो जाएगे ठीक है तो यहां से हम जाके इसको और किया रहा है दूसरा लोकेशन विंडोस लोगो और शेल स्टार्ट अप यानि कि यह वाला अगर हम लिखेंगे शेल और कॉलन के साथ स्टार्ट अप तो हमारे सामने स्टार्ट अप का फोड़र खुल जाएगा पर यह कहां पे लिखन शेल कॉलन स्टार्ट अप लिखने के बाद ओके करेंगे जैसे ओके करेंगे यह फोल्डर खुल गया स्टार्ट अब इस फोल्डर के अंदर जो भी फाइल एप फोल्डर आप रख देंगे जैसी विंडो लोग इन होगा वह खुद ही खुल जाएगा ठीक है मतलब आपने क कैसे एक्सपरिमेंट करना है कि आपने कोई भी वीडियो इमेज या टेक्स्ट फाइल नौटपेट की फाइल कोई भी फाइल आपने इसके अंदर रख देनी है अब रखने का तरीका तो आपको पता ही है यहां से क्या करेंगे कॉपी और इदर आगी क्या करेंगे पैस्ट उसके बाद फिर क्या करना है और पिर को लोग ओफ और जैसे आपका कंपींटर रिस्टार्ट अगा विंदो के अंदर वह फाइल आपके सामने खुल जाएगी ऐसा हम क्यूं करते हैं कि नापकोई फाइल हो डिरिकली और उपन हो जाए मुझे खोलने की जरूब नहीं पड विल्डर ओसोमांटिकली लोड हो जाएगा साहिए समझ में आ गई बात है